हेलो दोस्तो मेरा जो रेफराल आइडि है यहां पर दोखो निकाथ हूं ठीक है यहां फर जो है मेरा रेफराल आइड़ी क्या है ढग कर लिया था यह 1000 और यह बंदे ने मेरा जो है ठेक कर लिया और देख यह बंदा चैट करके कह रहा है कि भाई मैं तेरा चैनल और रेफरल आइडी ब्लॉक करा दूंगा ठीक है और यहां पर चैट देखो इसका यह जब यह इसने जो है उस दिन कॉल गया तो भाई कहता है गुड मोनिंग भाई बहुत प्यार से बात कर रहा था ठीक है मैं इसने क्या है मेरे साथ दोगा कर दिया अलांगी बहुत टाइम तक यह फसा नहीं कोशिस करता रहा था बर मैं फसा नहीं था फिर भी जो कैसे भी करके मेरे को थोड़ा सा ध्यान नहीं रहा उस चीज़ कर और इसने क्या OTP देखके लोग इन कर लिया मेरे आईडी कोटी कर अब मैं भी थोड़ा सा क्या रेफराल क कमिशन जो करवा दूंगा तो मैंने इससे का आईडी ले ले यह वाला ऐसे दिख रही है इससे कंपनी पर बात करके जो करवा दी तो यह बंदा कह रहा था कि भाई नहीं अपने मुबाईल में ही लोगिन करऊंगो मैंने इसको मना कर दिया डायट काफी देर तक यह करता र और उस आईडी पे मेरा ध्यान नहीं गया ठीक है कि अगर मैं स्क्रीन सेयर करूंगा इसके साथ तो यह जो ओटी भी जो है भीच के यह कर देखते ओटी भी जो है मेरा लोगिन कर लेगा ठीक है तो इस चीज को मेरे को ध्यान नहीं रहा था तो इसी वज़े से क्या इसने आईडी है कर लिए मेरे ठीक है अब यह पता नहीं ठीक है अब इसका विद्रॉल नहीं हो रहा क्या नहीं हो रहा ठीक है मेरा पैसा विद्रॉल नहीं हो रहा ठीक है अब यह कर नहीं पा रहा है साथ पता नहीं क्यों मार यह कह रहा है भाई में तेरा यूटूब चैनल और आइडी ब्लोक करा दूँगा तु भी ब्लोक करना जानता है तो मैं भी करने जानता हूँ तो मतलब यह कह रहा है मतलब इसको न हराम की खाने की इतनी आदत पड़ी हुई है कि इसने मेरा 3000 पहले तो विद्रॉल मार लिया ठीक है हराम का मतलब इसको इतनी सरम नहीं आता है कि कोई बंदा इतना टाइम से महनत कर रहा ठीक है चैनल पर और तू उस पर स्ट्राइक मार देगा कुछ पैस होगे लालेच के चक्कर में या कुछ भी आइडी ब्लोक करवा देगा तो उसको सरम नहीं आता है है और मतलब यह लिख रहा है तेरी आइए यह उकाद है मतलब भाई इसकी अगाद कुछ ज्यादा ही है अपर देख रहे होगे इसकैस ने लिखाद़ कि तेरी आइएय搞त है तो भै इसकी अगाद इतनी है मैं बता दूं कि हात पैरों से या अपना स्थे या का पैसा लागा के नहीं कमा सकता है, इसको लोगों के साथ fraud करने की आदत है, और इसको हराम के खाने की आदत है, तो इससे बंदू से बच करा करो, कोई भी OTP मांगे, कोई भी कैसे भी screen recording अगर आप का number उसको पता है, और आप अंजान आदमी हो, तो कभी भी screen recording या कोई भी ऐसा चीज मत दीजे कि जिसमें आपका OTP दिख जाए, ठीक है, तो यही मेरे साथ गंती हो गया, तो इसने क्या है, ID हेकर लिया मेरा, ठीक है, और इसने क्या है, दो बार मेरा referral commission withdrawal भी मार लिया, और आज जो इससे पहले, मैंने withdrawal मार लिया, ठीक है, यहां पर, यहां पर, अभी मै उसके बाद यह बंदा मेरे को आके warning देता है, मतलो यह हराम खोर, एक तो हराम का पैसा खाएगा, ठीक है, और आके मेरे को अतकर, मेरे से कह रहा है, कि तरी यही उकाद है, इसकी उकाद बहुत ज़्याद है, क्योंकि इसमें दम नहीं है, ठीक है, पैसा लगा के कमा के खान है, इसकी उकाद कुछ ज़्यादा है, जब मेरे पास OTP आया, इसका त्रहंत स्क्रीन शेयर, इसने बोला कि थोड़ा सा वीडियो रिकॉर्डिंग हो जाएगा, तो ID वर स्क्रीन रिकॉर्डिंग मेरे से शेयर कर दो, वाट्शप मेरे को कंपनी वाले के पास बीज तो मेरा OTP पर ध्यान नहीं दिया, मैंने, वहीं वहां पर गंती हुई, तुरंत जैसे OTP मेरे को थोड़ा ससा हुए, तुरंत मैंने रेफराल चेक किया, तुरंत इसने विद्ध्रावल मार लिया, ठीक है, हालांकि मैंने बहुत आइडिया लगाया, यहां पर, कि इसका ID को फैफरान से कैसा रिमूव किया जाए, रिमूव डिलीट करती है, काफी कमपनी से चैट किया, कि एससे प्रॉब्लम है, कि इस बंदे ने जो है, मेरा ID है कर लिया है, तो फिलाल तो कुछ भी, रिप्लाई तो नहीं दिया है कमपनी वाले न, बढ़ देखते हैं आगे क्या ह आगे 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 वर्निंग दे रहा है, मतलब इसको न एक तो अराम का भी चाहिए और फिर दूसरे के हमारी मतला हमारा ही पैसा खा रहा है और हमी को मतलो अवकाद दिखा रहा हुआ, कि तेरी है अवकाद है, इसकी अवकाद कितनी है यह आप सबी को पता है, ठीक है, क्य क्योंकि ऐसे नीच लोग जो होते हैं उनमें दम नहीं होता है घुछ से कमा के खाने में ठीक है जो दूसरे का हराम का ही चाहिए उनको जो लोगों के साथ फ्रॉड करते है